पूरे जारकन में पंचाय चुनाओं को लेकर सरगर्मी तेज़ हो चुकी है जितने भी मुखिया है या भावी मुखिया परत्यासी हैं उनके द्वरे बड़े वादे के जा रहे हैं लेकिन किनके वादों कितना दम है वो तो जनता तै करेगी बड़ाल आपको बता दें कि पूरे जारकन में चार चरनों में पंचाय चुनाओं होना है दो चरन का जो चुनाओं है वो संपन हो चुका है दो चरन के सेसबज गए हैं यानि 24 मई और 27 मई लेकिन जहां पे हम आई हुए हैं यहां पे अंतिम चरन यानि 27 मई को यहां पे चु गया यहां के लोगों का क्या मत है वो तो आने वाला समय बताएगा 27 तारीक को कि किसके सर पे ताज इस उड़ा शाड़ा जो पंचायत का जो ताज है किसके सर पे विराजमान होगा तो बरहाल अभी हमारे साथ जूड़ी हुई है भावी मुख्या परत्यासी है मैं उनसे जान जी करे करता भी है तो उनसे भी जानेंगे कि आपकी यह भावी जी है तो आप अपने भावी को किस तरह से पंचायत के डिवलोपेंट के लिए किस तरह से काम करने का काम करेंगे पहले तो आपको क्या नाम होगया जी पताइए जोहार मेरा नाम ललीता देवी है मैं जितने भी जितने भी सरकारी कार्योजना आती है उसको धरातल पर लानने के लिए कोशिश करा ठरूँगा अगर मुख्याग बन जाते हैं तब अच्छी आप लोग के बीच जा रहे हैं तो लोग का क्या सिकायत हैं और क्या डिमांड है तो राजुजी से मैं जानता हूं राजुजी आपको भी वेव समझाने बहुत-बहुत स्वागत सबसे पहले बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी हमारे यहां आएं और मैं पुना सबको जोहार करता हूं आज जीस तरह से ओजासाडम का परस्तिती रहा इन 11 साल का जो कारेकाल साड़े 11 साल का कारेकाल जो 35 चुनाओ से मुख्या परत्यासी चून के आए हुए थे आज इस बीच बहुत सारे कमिया जो रही आज जनता के बीच जो एक मुल्भूत सुवीधा जो होना चाहिए था वो नहीं हुआ और आज हम लोग निमन वर्ग से चलते आज मैं अपना भावी को समर्थन दिया हूं और निश्ची तोर पर मैं खाना चाहता हूं कि भावी आमारी मुख्या परत्यासी में भाइट कर रही है जीत के आने के बाद निश्ची तोर पर हम लोग विख्यास करेंगे सबसे पहला मेरा है जो आप जल संपड कर रह स्वास्त की बात हो जब गिशी का परिशानी हो बारा बजे रात हो या एक बजे रात हो हम लोग सब को मलत पहुचाने के काम करते थे क्योंकि आज इस गाव छेत्र में पढ़े लिखे लोग बहुत कम होते हैं जागुरुक कम होते हैं और होस्पीटल नहीं ले जाने के भी कराते थे और पुर्व में ही जैसे रासनकार हो गया बिर्धा पेंसन बिद्वा पेंसन इसमें बहुत धांगली हो रही थी इसमें हम लोग बढ़ चड़के हिस्सा लिए और समाज के लिए एक अच्छा काम करने का मुका मिला इसलिए हमें जनता भी चाह रही है आज हम मारे छेत्र में 6-6 मुख्या प्रत्यासी हैं और जबकि मेरा गाउं से ही दो चारव उठें हैं लेकिन आज आपको साइद भर्मन कर रहे हैं तो आपको विश्वास हो रागर दिख रहा होगा कि क्या मतला जो मामला मुझे दिखाई दे रहा है वो बाहरी बनाम अस्थानिय दिख रहा है जैसे जो पुड़ मुख्या थे उनको लोग कर रहते कि भाई बाड़ी लोग के समर्थन के वैसे मुख्या बन रहे थे लेकिन इस बार जो लोग का जो मूड है वो चेंज चुका है अस्थानियों को मौका देना चाह रहा है तो आप लोग के जंसम पर कर रहे लोग का रोजाने क्या कुछ लंब कर हैं मांग क्या हुण लोग कर रहते जिटने भी हमारे दोशक अज इस तरव दोगों ने भोखा किया अज सबकुरे समाज पूरे जंता ता और यह कहीं ने कहीं इसलिए इन लोगों का थोड़ा मार्केट में चाहत पर नहीं है और आज हम लोग में पद पे नहीं होते हुए भी आज समाज के लिए हम वो समाजी कुठान के लिए काम किये इसलिए कहीं ने कहीं जनता का रुज्धान हम लो तरफ बढ़ रहा है अच्छा यह बता यह कि अगर माल लेजिए कि मुख्या बन जाते हैं तो आपको आपने क्या सोचा है किसानों के लिए जी सबसे पहले तो आज मेरा सबसे पाला मुद्दा है सड़क जो आज यह में रोड जो खिलारी जो निकालती है आज इस रोड से जितने भी सड़क जूड़ी हुए ज्यारा तर सड़के कच्ची होने के चलते आज बच्चे श्कूल नहीं ढंक से पहुच पाते कहीं साइकल से गिरने के वज़े से चोट लग जाती है किसान कभी-कभी सब्ची बेचने के लिए निकलते हैं तो टेंपो पलड़ जाने से नुक्सान हो जाता है तो सबसे पहला मेरा मुद्दा है कि सड़क को दूरुस्त किया जा दूसरी बात है कि हम आज यहां पर बहुत असिक्षित लोग हैं आज भटके हुए लोग है तो आज उन्हों को एक मंच पर लाकर सिख्षा पर बढ़वा दिया जा और आज कहा जाता है सिख्षा वो सेरनी का दूध है जिसने पिया उसने दहरा तो इसलिए आज कहीं ने कहीं हम लोग सि कीर्ष जाल था सिक्षा करने के बाद आज लोग आ गए हैं समाज में नहीं रहते हैं आज इन परस्तितियों में इलाज कराने लिए लोग यहां से पंदर किलियो मेंटर दूर जाते हैं बुढ़मू जाना पड़ा तो दस किलियो मेंटर दूर होता है को कहीं ने कहीं आज इतना खंड खर्चा करें के हमारा पंचायत के दूर भाग यह है तो मैं डोक्टर का भी पहाल कराने का हम सरकार से मांग करेंगे और प्रचा स Shape करेंगे जहां इसके लिए हमको जाना पड़े हम लोग जाएंगे हरस्तर पर इस पंचायत का डिवलिफ्पे दिवल्मेंट करने का मन बना लिए हैं अगर मुख्या बन जाते पुब्लिक आज मॉडल पंचायत बनाने के लिए मेरा पास जो मेनिफेस्टों है आज कुछ भाग हमारा जो है मतलब वजा सडम पंचायत को सिस्यल अदिगीरित छेत्र में आते हैं और आज तमाम उख्या जो पिछले गुजर चुके आज किन ही को जो एसर फंट जो कहा जात इतना भी कारें यहां कराना है उसे हम पहला प्राइथमिता उसको भी देंगे और जो मुख्या फंड से आज देखा जाए तो बहुत ही अच्छा फंड मिलता है गांचेत को विकास करने के लिए आज किसानों के लिए देखा जाए या तो फिर मजदूरों को लिए दिखा है सभी के लिए बहुत ही अच्छा आफसर राता है कान परने के लिए कहने कहें चुक है इसलिए हम लोग पिछड़े वे लेकिन पुर्ण विश्वास है कि हम लोग आने के बाद यह सारे कमियां को दूर करेंगे तो अपने सुना की जिस तरह से भावी मुख्या परी आसे हैं लली ता ले ता देवी तो इनका कहना की अगर मैं मुख्या परन जाता हूं तो इस प कि अगर मुख्या में बन जाता हूं तो इस पंचायत को एतिहासिक आदार्स और डिश्टल बनाने के लिए और अस्तर पर डेवलप्मेंट करने के काम करूंगा जिम्वारी होता है इसी के वैसे वहाँ पिकास नहींुकाता है वहां अगर मुख्या ये बन जाते हैं तो कोशिस करेंगे कि उस्चेतरों में भी अगर कुछ दभी पुछली लोग हैं जो ज़रूरत के जो लोग हैं तो उनको भी हरस दर से उनको मदद किया जायागा ताकि इ करते हैं दुसरे पंचायत में वहां के भी मुख्या या भाई मुख्या प्रत्यासी है उनसे जानते हैं कि उनका क्यारोच मुद्धों पर मैं उनसे भी बात करूंगा आपने वेप समाचार में समय दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपने हमारे चैनल को झाल को तो क्लिया